Techy Maze इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
Hello everybody, welcome to my channel Techy Maze. तो फ्रेंड्स, क्या कभी आपके साथ भी ऐसा हुआ है कि आपने गलती से अपनी AnyDesk Id किसी के साथ शेयर कर दी और थोड़ी देर के बाद आपको ऐसा लगा यार ये तो मैंने गलत किया, क्योंकि कोई भी data मेरा यूज़ कर सकता है। जो रिमोट यूज़र है आपका सेंसिटिव data, यानी कि वो data जो आपका पर्सनल है, आप किसी से शेयर नहीं करना चाहते, वो data आपका वो यूज़ कर सकता है। तो इस टाइम पे आप क्या करते हैं, आप कनेक्शन को डिसकनेक्ट कर देते हैं। क्या आप जानते हैं कि उस टाइम पे जो रिमोट यूज़र है उसने आपके AnyDesk ऐप की कुछ सेटिंग्स भी चेंज की हो सकती हैं। मैं ये नहीं कह रही कि सेटिंग चेंज की होगी, हो सकता है कि उसने कुछ सेटिंग चेंज की हो, तो उससे क्या होगा कि आपके फ़ोन में जो AnyDesk है आपको तो शो हो रहा है कि वो डिस्कनेक्ट हो चुका है, लेकिन जो रिमोट यूज़र है आपको बिना बताए आपके AnyDesk के साथ कनेक्टिविटी बना सकता है और आपके फ़ोन को अपने फ़ोन में एक्सेस कर सकता है और आपको पता भी नहीं चलता। तो ऐसी सिचुएशन ना आए तब आप क्या करेंगे? तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको यही बताने वाली एक छोटी सी ट्रिक के बारे में जिससे आप अपने फ़ोन को अनवांटेड एक्सेस से बचा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, अपने फ़ोन को अनवांटेड एक्सेस से बचाने के लिए आपके पास दो तरीके हो सकते हैं। या तो आप AnyDesk ऐप आप उसे ही अनइंस्टॉल कर देंगे, जब ज़रूरत पड़ेगी आप दोबारा इंस्टॉल करेंगे, वहाँ पे AnyDesk की जो आईडी है वो चेंज हो जाएगी। या फिर एक और आपको ट्रिक बताने वाली हूँ जिसमें आपको AnyDesk को अनइंस्टॉल नहीं करना, आप AnyDesk की आईडी को ऐसे ही चेंज कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आप ओपन करेंगे AnyDesk, तो जो ये आईडी आपको शो हो रही है इसको चेंज करना है। तो सबसे पहले आप ओपन करेंगे सेटिंग्स, आप फ़ोन सेटिंग्स में जाएंगे, go to apps, go to AnyDesk, go to storage, clear data option है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे डायलॉग ओपन हुआ, all of this application data will be deleted permanently, this includes all files, settings, accounts, databases etcetera, सब कुछ डिलीट हो जाएगा। Press okay. तो हम बैक करते हैं, अब चेक कर लेते हैं हमारी AnyDesk की आईडी चेंज हुई है या नहीं हुई। तो देखिए फ्रेंड्स, AnyDesk की आईडी जो है वो चेंज हो चुकी है। यहाँ पे जितनी भी सेटिंग्स थी नीचे पहले शो हो रहे थे, जिसके साथ मैंने कनेक्टिविटी बनाई है उसकी यहाँ पे AnyDesk Id शो हो रही थी, लेकिन अब वो भी नहीं है, सारी सेटिंग्स जो है वो चेंज हो चुकी हैं। एक स्टेप तो ये है आईडी चेंज करने का। सेकेंड स्टेप जो है, आप सिंपली AnyDesk को क्लिक करेंगे, लॉन्ग प्रेस करेंगे, यहाँ पे ऐप इन्फो पे जाएंगे, यहाँ से आप जाएंगे स्टोरेज, यहाँ से क्लियर data करेंगे, ओके।
Open AnyDesk. तो आप यहाँ देख सकते हैं ये आईडी हमारी फिर से चेंज हो गई। That's it. तो फ्रेंड्स, I hope कि आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। इसी तरह के नए नए ट्रिक्स जानने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और फ्रेंड्स साथ ही बेल आइकन को दबाना मत भूलें। Thank you.